प्रफ्राइब नाम है विवेग भरत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी बिद विवेग जहां मैं वोवल और केंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारे वीडियोस लेकर आता रहता हूं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बैल आइकन को जरूर पैस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेज वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल मिल आई हो दोस्तो आज कर वीडियो शुरू करते हैं बहुत important वीडियो है ध्यान से देखिएगा दोस्तों जो भी जब आप कभी image देखते हैं और image में से आपको कभी कोई data जो है निकालना होता है copy paste करना होता है और आपको पता है कि image दिखके टाइप करेंगे या आप इसका प्रेंट निकालेंगे फिर उसको दिखकर टाइप करेंगे तो दोस्तों ऐसे में बहुत जादा टाइम लग जाता है और क्योंकि ये तो एक छोटी सी इमेज है अगर माली जी कोई बहुत बढ़ा डोकुमेंट होता बहुत सारे पेजिस होते तो आप मैनुली ये काम करते तो आपको बहुत ज्यादा घंटों से भी ज्यादा लग जाते तो दोस्तों इस काम को कैसे आप मिंटों में कर सकते हैं कैसे ओटोमेटिकली ये काम कर सकते हैं इस वीडियो में हम बताने वाले हैं करता हूं और क्लिक करने के बाद मैं इसके अंदर आजाता हूं यहां अभी कोई नहीं है दोस्तो आप दो तरीके से आफाईल ला सकते हैं जाहें तो यहांपा राइट क्लिक करके करते हैं फाईल को यहां से आपको यह एक मैंने नाम दे रका है यहां आप उपन करते हैं तो देखिए यहां पर जो है अपलोड होना स्टार्ट हो गई है और यह यहां पर आ गई है दोस्तों जो है दूसरा तरीका जो था इसका आप यहां से इसको drag कर सकते थे यह देखिए इसको ऐसे ले जाकर और आप इसको यहां पर ऐसे drag कर देते तो यह drag हो जाती क्योंकि अभी दोनों का नाम सेम है इसलिए जो है हम इसको यहां से drag नहीं कर रहे हैं हम इसको ऐसे upload कर चुके हैं अब आप यह डबल टैप क्लिक करेंगे तो देखिए यह अभी PNG इमेज है और इसको जो है दोस्तों आपको करना क्या है राइट क्लिक करना है राइट क्लिक करने के बाद open with का option आ रहा है और यहां जो option दिया हुआ Google Docs यह online Docs option है Google का जैसे आप Microsoft में MS Word चलाते है उसी तरीके से यह Google का Docs है और जैसे आप इस पर open with करके Google Docs पर क्लिक करेंगे तो अब आपका content image जो है text में convert हो रही है थोड़ा सा time लेगी यह देखिए दोस्तों text में convert होकर यह आ गई है अब आप दोनों चीज़े यह देख सकते हैं image भी आपको दिख रही है उसका content भी आपको दिख रहा है यह image है यह इसमें जो लिखा हुआ था और इसको ही जस्ट इसका text convert कर दिया गया है what is 5G technology आप यह देख सकते हैं पूरा जो लिखा है यह अब आप यहां से इसको copy भी कर सकते हैं paste भी कर यह पूरा इसने content जो है जो image के अंदर दे रखा था उसको text के पॉम में बदल दिया है और बहुत ही आसानी से दोस्तों यह काम हो जाता है आपको बस करना क्या है जो भी content है उसको अपनी drive पर upload करना है यह देखिए यह इसकी word file बन गई है यह इसकी png image file थी हम folder के अंदर ग किया आप यहां देख सकते हैं open किया image भी उपर आ रही है और उस image के अंदर जितना भी content लिखा हुआ था वह text format में आ गया है और आप अब उस text format को जो है कहीं भी use कर सकते हैं तो दोस्तों यह सबसे अच्छा उपाय है हमने काफी सारे online test करके देखे लेकिन उतना accurate जो है न गूगल डॉक्स के द्वारा यह सभी गूगल की गलाकारी है गूगल translator की मदद से यह सारी चीज़े की जाती है गूगल डॉक्स में convert कर दिया जाता है और दोस्तों जितना time आप इसको type करने में लेते और जितने आपको काम करने पड़ते उनसे आसानी से यह बहुत ही कम सम सब्सक्राइब कीजिए मेरा नाम है बिविक भारत द्वाज थेंक यू